अब इस क्वेश्चन में कह रहा है find the value of the expression, हमें इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है when x equals to 2/3 and y equals to 1/5। जब x हमारा 2/3 है और y 1/5 है तो सबसे पहले हम अपनी एक्सप्रेशन लिख लेते हैं 36x square plus 25y square minus 60xy। तो 36 एज it is, x की जगह x की वैल्यू 2/3, क्योंकि x का स्क्वायर था इसलिए 2/3 का square plus 25 as it is. अब y की जगह y की वैल्यू that is 1/5, और क्योंकि y का स्क्वायर था इसलिए 1/5 के होल स्क्वायर लिख देंगे, minus 60 as it is, x की जगह 2/3 और y की जगह 1/5। अब देखिए 36 एज it is, अब 2 का स्क्वायर that means 2 2 ज़ा 4 अपॉन 3 का square that means 3 3 ज़ा 9 plus 25 as it is, 1 का स्क्वायर मतलब 1, अब 5 का स्क्वायर that means 25, तो 25 आ गया, माइनस, अब देखिए इसमें ऊपर नीचे कुछ कैंसिल होता है तो वो कैंसिल कर देंगे, तो 3 1 ज़ा 3, 3 2 ज़ा 6 and 0 as it is, 5 1 ज़ा 5, 5 4 ज़ा 20। तो ये कितना आ गया, देखिए नीचे कुछ नहीं बचा है, 1 बचा है तो 1 लिखने की ज़रूरत नहीं है। 4 2 ज़ा 8, न्यूमरेटर में 8 बचा है तो 8 लिख दिया। तो अब देखिए इसका मतलब ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लिकेशन है, तो ये ऊपर नीचे कैंसिल हो सकती है वैल्यू, तो 9 1 ज़ा 9, 9 4 ज़ा 36। इसी तरीके से ये दोनों आपस में कैंसिल हो सकते हैं, सेम नंबर्स हैं क्योंकि, तो ये कितना आ गया 4 4 ज़ा 16, तो यहाँ आ गया 16 प्लस, अब यहाँ कुछ नहीं बचा है 1, तो 1 लिख दिया, माइनस 8। अब 16 प्लस 1 is 17 minus 8, तो 17 में से 8 गया, 9 is the answer. Let's do next question now. अब इस क्वेश्चन में कह रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे लिख रही हूँ इंपॉर्टेंट, ध्यान से समझिएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है if x plus 1 upon x equals to 4 है, हमें x plus 1 upon x की वैल्यू 4 दे रखी है। फाइंड the value of, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, फर्स्ट पार्ट में हमें x square plus 1 upon x square की वैल्यू निकालनी है और सेकेंड पार्ट में हमें x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 की वैल्यू निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए हमें क्या दे रखा है, x plus 1 upon x 1 upon x की वैल्यू दे रखी है 4, राइट। तो इस केस में क्या करते हैं हम, फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर रही हूँ। हम इस केस में स्क्वायरिंग बोथ साइड करते हैं। क्यों स्क्वायरिंग करेंगे? क्योंकि हमें x square plus 1 upon x square की वैल्यू निकालनी है और जब हम इसका होल स्क्वायर करेंगे तो ये value x square plus 1 upon x square की फॉर्म में आ जाएगी, इसलिए तो हमने लिखा स्क्वायरिंग बोथ साइड, बोथ साइड। अब जब हम स्क्वायर करेंगे बोथ साइड तो ये कैसे लिखेंगे, देखिए x plus 1 upon x का होल स्क्वायर करेंगे इक्वल्स टू 4 का होल स्क्वायर। बोथ साइड का मतलब है जो भी काम अगर एक जगह नहीं, दोनों स्क्वायरिंग करते हैं तो दोनों जगह करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं तो ऊपर नीचे करते हैं या दोनों साइड करते हैं, राइट। तो इसलिए स्क्वायरिंग भी दोनों साइड ही करेंगे। अब ये देखिए a plus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला बन गया है। तो a plus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, a square plus b square plus 2ab, right. तो a हमारा क्या हो गया, a हमारा हो गया x और b हमारा हो गया 1 अपॉन x। तो वही लिख देंगे, तो x का whole square plus 1 upon x का whole square plus 2 into x into 1 upon x equals to 4 का होल स्क्वायर का मतलब 4 4 ज़ा 16। अब देखिए x का होल स्क्वायर मतलब x square plus 1 upon x का होल स्क्वायर मतलब 1 का भी स्क्वायर और x का भी स्क्वायर, तो 1 का स्क्वायर 1 और x का स्क्वायर का मतलब x square plus, अब देखिए यहाँ पे ये x है, यहाँ पे ये x है, तो ऊपर नीचे के x cancel हो जाएंगे, तो कैंसिल हो गया तो क्या बच गया, सिर्फ 2 बच गया, तो 2 लिख दिया इक्वल्स टू 16। तो अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी थी, इतने पार्ट की वैल्यू निकालनी थी, तो कांस्टेंट हम क्या करेंगे, दूसरी साइड भेज देंगे, तो x square plus 1 upon x square की वैल्यू कितनी आ जाएगी, कांस्टेंट उधर भेजा तो 16 में से 2 माइनस हो गया, तो ये आ गया हमारा x square plus 1 upon x square की वैल्यू आ गई, 16 में से 2 गया is 14 is the answer. तो 14 हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया। अब इसी तरीके से हम सेकेंड पार्ट का आंसर निकालेंगे। तो अब लेकिन अगर आप देखेंगे यहाँ पे x की पावर 4 है, तो x की पावर 4 कब होगी, जब हम इस वैल्यू का स्क्वायर करेंगे, क्योंकि x square का स्क्वायर करेंगे तो x की पावर 4 हो जाएगी। तो बस यही ट्विस्ट है। तो सेकेंड पार्ट के लिए हम अब ये वाली वैल्यू नहीं लेंगे, अब हम ये वाली वैल्यू स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे। तो x square plus 1 upon x square हमें दे रखा है 14। तो अब हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो कितना आ जाएगा, ये आ गया हमारा x square plus 1 upon x square का होल स्क्वायर इक्वल्स टू 14 का भी होल स्क्वायर। तो ये कितना आ जाएगा, देखिए अब यहाँ पे फिर से a plus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगेगा, जो कितना होता है a plus B के होल स्क्वायर का formula, that is a square plus b square plus 2ab। अब a क्या है हमारा, एक्स स्क्वायर है, और b क्या है, 1 अपॉन एक्स स्क्वायर है, राइट। अब a की जगह हमने एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख दिया, प्लस b की जगह 1 अपॉन एक्स स्क्वायर लिखेंगे तो इसका होल स्क्वायर प्लस 2 a की जगह एक्स स्क्वायर और b की जगह 1 upon x square equals to 14 का स्क्वायर, हमें पता है 14 का स्क्वायर होता है 196। आप चाहें तो 14 इंटू 14 भी करके देख सकते हैं। तो ये कितना आ जाएगा, देखिए एक्स स्क्वायर का स्क्वायर हमें पता है एक्स स्क्वायर का स्क्वायर मतलब x square into x square, तो इसका मतलब एक्स की पावर 4 प्लस 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर अगेन एक्स की पावर 4 प्लस, अब अगर आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर ऊपर नीचे है तो कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बच गया, 2 बच गया, इक्वल्स टू 196। तो ये कितना आ गया, x की power 4 plus 1 upon x की power 4 equals to 196 as it is लिखा, और 2 उधर जाके माइनस का हो गया। क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ इतने पार्ट की वैल्यू निकालनी थी और 2 यहाँ प्लस का है तो दूसरी साइड जाके कहाँ का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो ये आ गया हमारा x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 आ गया हमारा 194 is the answer. Let's do next question now.